Welcome back everyone. तो ppr timelines आ चुकी हैं। मैंने सुबह से कोई वीडियो नहीं डाली, उसके लिए सॉरी, पर अब वीडियो को देखो, शेयर करो, लाइक करो। तो पहली जो फाइल है आप देख सकते हो non-sds की फ़ाइल है। फोर्थ ऑफ फेब को इन्होंने फ़ाइल लॉन्च करी थी। उसके बाद biometric collection letter six of Feb 2021 and then BBL आया इनको ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई को एंड ppr भी इनको आई ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई, मतलब कि आज। तो non-sds के रिज़ल्ट भी आना स्टार्ट हो चुके हैं। जो लोग मुझसे पूछते हैं भाई हमारी non-sds फाइल है, तो भाई वेट रखो, वेट करो, आपके भी रिज़ल्ट आ रहे हैं धीरे धीरे। एंड जैसे मैं हर वीडियो में बोलता हूँ कि सितंबर इंटेक सबका पॉसिबल होगा। तो ये दूसरी वाली timeline आप देख सकते हो, थर्टी अप्रैल 2021 को इन्होंने फ़ाइल अपनी लॉन्च करी थी। Biometric collection letter first of May को आया था। उसके बाद बीबीएल इनको आया twenty fifth of July and ppr भी same day twenty fifth of July. तो अब देखते हैं थर्ड timeline. तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो my timeline and profile, upfront medical twenty seventh of April, file lodge की thirty April, biometric collection letter first of May, medical update हुआ ट्वेंटी फोर्थ मई को, रिक्वेस्ट लेटर आया सेकेंड जून को, एडिशनल डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिए इन्होंने थर्ड ऑफ जून को, बायोमेट्रिक्स हुए twenty fourth of June and update भी सेम डे हो गए। बीबीएल इनको आया twenty fifth of July and PPR I twenty fifth of July ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पर। बैकग्राउंड इनका है बैचलर्स की है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, यूनिवर्सिटी इनकी है एमसी मास्टर यूनिवर्सिटी, कोर्स है manufacturing engineering. Just now received my ppr, fourth Feb को इन्होंने फाइल अपनी अप्लाई की थी, इलेवंथ ऑफ फेब को हुए बायोमेट्रिक्स, मेडिकल अपडेट हुआ ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल को एंड ppr इनको आज आई है ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई को। तो ये भी non-sds की फ़ाइल थी। Just now afternoon two thirty P M got decision, I applied by myself. Congratulations bro अगर आपने खुद अप्लाई किया था। एंड अब देखते हैं अगली timeline. तो ये वाली फ़ाइल भी non-sds की है। फ़ाइल इन्होंने लॉन्च करी थी फोर्टीन्थ ऑफ मई को, मेडिकल हुआ ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई को एंड बायोमेट्रिक थर्टी मई, ppr इनको आई है आज ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई को। आइल्स में आप देख सकते हो five point five in reading, overall है इनके सिक्स बैंड एंड कॉलेज है इनका नाइग्रा कॉलेज, कोर्स इनका है बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। तो आप देख सकते हो कितनी सारी non-sds की PPRs आ रही हैं, तो इससे आपको मोटिवेशन लेनी चाहिए कि आपका रिजल्ट भी जल्दी ही आएगा। तो this one is the last timeline for today. आप देख सकते हो कि I got my BBL plus ppr this morning, apply किया था ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ फेब को, बायोमेट्रिक्स हुए फोर्थ ऑफ मार्च को, मेडिकल अपडेट हुआ फिफ्टींथ ऑफ मार्च को and BBL plus ppr दोनों इनको सेम डे आई है छब्बीस जुलाई आज साढ़े ग्यारह बजे। तो ये भी एक non-sds की फ़ाइल थी। तो या दैट्स इट, इतनी ही timeline आई थी मेरे पास एंड इसमें से ज़्यादा मात्रा में जो थी वो non-sds की थी, इसलिए मैंने सोचा मैं शेयर कर देता हूँ क्योंकि non-sds वाले लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि उनका रिजल्ट नहीं आ रहा। तो वेट करो, सब्र रखो एंड स्टे मोटिवेटेड, आपका रिजल्ट ज़रूर आएगा। And thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।